इस वक्त मैं जो हाइवे ट्रीट कैफे है उसके सामने हुँ रात को मैंने यहीं पर इस्टे किया था एंड बिग थैंक्यू टू साहिल भाई लक्षित भाई और कार्तिक भाई क्योंकि आप लोगी बदोलत मुझे यहां पर इस्टे मिला और बहुत ही अच्छा लगें आपर प्लस सब कुछ बहुत बेस्ट है तो डिजाइन कर रखा हो मुझे बहुत पसंद आया रात को तो यह बहुत खुबजरु दिखता है अंदर से भी आपको में दिखाऊंगा कि कितना प्यारा कैफे लगा आज हमारा प्लैन है वह है शिवनी जाने का तो शिवनी यहां से लगा रखिए तो हो जाएगी पांतस मिनिट में को काफे के अंदर लेकर जाता हूं मुझे बैठने वाली चीज़े बहुत पसंद आई प्लस यह वाला एरिया काफी खुबसूरत है और अंदर से दिखाया जाए तो यह जो डिजाइन कर रखा पूरा यह बहुत सुंदर आ और सामने जो मैप है वर्ल्ड का यह तो चुम्बा है और हम कहा पर है हम इस जगह पर है यह हमारा भारत है पर आज हमारा राइड का उनिष्टवा दिन है दिना सनिवार है तो सनिवार राती मुझे नीद नहीं आती लेकिन अभी हमें राइड करके बहुत अची नीद आए सुभए सुभए है काफी ठंडी हवा चल रही है बट सर्दी ज्यादा बिलकुल नहीं है निकलने का प्लैन हमेशा मेरा 7 बजेगा होता है लेकिन मुझे पता है मैं 7 बजेगा प्लैन करता हूं तो ब आठ तीस पे निकलता हूं अभी क्या गया हमी वापस जाना पड़ रहा यहां प्रिजा बन्दी आर्ट आप सभी लोग मल्लभपुर में बन्दें इतने सारे बंदे मिले हैं साइक्लिस्ट हो गे्यार यार यार डेह सेम्टों यह लिए कर्षा आक पहार का है राजस्तान आप आप शाल मेरी निदेव में कर्निया कॉमारी आप लाइट हो इसे नहीं है नमस्ते जी में बिलहाल नर्शिंग पुर्शे आगे हो गन्य कहा रहा हूं जी जी परती देन आप साइकल से किनना सपर कल लीते हैं मैं लगभग 150 km पर डे जहां भी जगह मिलते हैं वहां टेंट लगा लेता हूं बाकी लोग बहुत मदद वाले मिलते हैं आपका भी कैमरा चाहते हैं इस वक्त मैं जंगल में हूं जहां पर बहुत सारे जंगली जानवर भी ऐसा लिखा हुआ था रोड पर अपना ध्यान रख तो वहां पानी भरा हुआ है मैंन कर रहा है एक दो बंदा होता दूस तरब थेले जाते बट नहीं अभी हमें हाइवे फोलू करना है और भी निकल रहा हूं यहां से वक्त हो गया है ग्यारा बजगे पंदरा मिनट तो जैसे में रास्ते में रहा था मैंने आपको जो भाई तो शका आप को काव्य तरह यहां से अस स्य भढ़ है ओ उसम ग्हाल शाद पूरा क्यों जो हुआ है अगई तरह कर दो ससेंख कर था डेठोड जो रफा चाहरा है अज घर भाई एक भार आख एप लाद को अट्रवरा इस अट रावल करों भायान बार है आप एटनाँ ए शर्ण साफ फिर्फटर चार नग्रण एंधर लगा जरुच इन तरण जरुए एक अग़ाए घ्ले ओंड्डी सुलिए घ्रण बार्ण यज्टी एक एक बार जरुड़ गुद्सी एक यवी एक पुर जरूर जरुर गुद पूरा इंडिया ये जरुड़ी नहीं नगर फिर बार्थ के अंदर कितने लोग रहते हैं, कितने अच्छे बुरे लोग, जो अच्छे बुरे लोग मिलते हैं, इसके साथ में आपको अलगी लेवल का कल्चर, प्लस फूड अलग जगे खाना अलग जगे के पहनावा जो हम कपड़े पहनते हैं वह बाई लोग लूंगी पहन के हैं तो यह लूंगी डान्स पर कर रहा है यह बगत मैं खानो खा लाग रहे हूं मेरे साथ मारे राजस्तान रा नागोर जिल्या रा भाईसाब है जिनके धाबे पर खानो खा रहे हैं डाबे को नाम है बालाजी डाबो तो आज खाने के अंदर है दाल और रोटी मैंने पहले बोला हूँ आराजस्तानी लैंग्वेज म क्रांब करूंस, भाइया पास में किड़ेव से राजस्तानी डापे और राजस्तानी लोगों की बात यह अलग है इस वक्त मेरे साथ भाई साहा राज को आप इस हैं मैं राज में अजरा शरी बाई से हो नाप आपको तो पेच पे चड़ाई है संतल है नहीं हलका गाट है सेम ऐसे ही है लेकिन अब तो पूरा फोरवे हो गया और ब्रेज बन गया सबसे बड़ी चीज है कि ऊबर ब्रेज बना हुआ है तो उतना वो नहीं है पहले था कि पहाडों से जाना पड़ता तो अब सीधा-सीधा अब जानबर भी रोड पर आज आते थे हां लेकिन अब तो से बन अंडर ब्रेज यह भी काफी सुंदर जगा है कितना पड़ा जंगल है यह कुंटलियर रहा है का टेशी वाला अरिया तो यह साथ किलो मिटर वहां साथ किलो मिटर यहां है एक और राइडर मिल गए है किलो मिटर पहले हूँ हमारी सेजादी का स्टेंड तूड़ गया इसे उनको नीचे गिराना पड़ता लिटाना पड़ता है वाकि यह काफी खुपसूरत जगाई इसलिए कि एक बार रोक लूँ आप लोगों को भी दिखा दूँ पूरा जंगल वाला एरिया और खासकर य हो जाते हूंगे तायर रखाई से रगक स्ट्राइक हाँ इस वक्त मैं लखना दोन को क्रोश कर रहा हूं कि जो आप लेप्ट साइड में देख रहे हैं पूरा एरिया लखना दोन का है और जो मैं सीदा जा रहा हूं यह जाएगा श्योनी तो हमारा जो एरिया रह गया है व लखना दोन मुझे लगता वहां पर लखन नाम का डोन होता होगा फिर उसको चेंज करें लखना दोन कर दिया होगा I'm sorry मजाक कर रहा हूं ऐसा मुझे नहीं पता बट नाम से ऐसा लग रहा है मुझे बाकि मैंने गोपरो को यहां पर लगा रखा है तो आप काफी अच्छे आपको तो जहां जाते हैं वहां से लोग बहुँ जादा सपोर्ट कर रहे हैं और हैंक यू definition SHAHEAYL भया और सावन भी आज अगर आप वीडियो देख रहे हो तो बहुत दो शुक्री आपको इस वक्त मैं सियोनी की तरफ जा रहा हूं और एक जगह पर रुका हूं क्योंकि सामने दिखाई देरा अंधेरा हो गया है तो यह हमारी लाइट लग चुकी है साइकल पर अभी स्कॉन कर लिया जाएगा ताकि सामने का नजारा देख सकें दिख जाए सब कुछ अभी हम जा र लगबग लगबग 18 किलोमेटर रह गया है इस वक्त काफी जबरदस्त घाटी आ रखे इस घाटी के अंदर मुझे पहले भी या ने इकतला किया था कि थोड़ा डेंजर एरिया हो सकता है लूट पाट होती है इसमें रात को नो दस बजे बाद ऐसा बोला था मुझे किसी न पसा है रात में थोड़ा दिक्कत हो सकती है अगर गञा रहे हैं आगे जाकर मुझे फीर से कोई चडाई ना मिले प्ले 짧ा judy अ जा फिदें जड़ाई भी थी प्लेन भी है हलो भी अज्जय हरी चौद्री नाम ही मेरा अज़स्तान के जोंचनों चेले का रेने बाला हूँ तो आप यही के रेने बाले हो यहां अच्छा पाराग्षी है तो आपको जब ट्रेवल करोगे तो आपको चीजों को एड़स्ट करते हैं कैसे सोते हैं कैसे सर्वाइव करते हैं कैसे लोग अपना बना बनाते हैं और कैसे लोग अपकी मदद करते हैं तो एक सबसे इंपोर्टेंट चीजे ट्रेवल आपको बहुत कुछ सिखाता है तो आप भी सीखे मेरे वीडियो के थूरू और मैं आपको यह भी बताओंगा किस तरीके से आप लोगों से अप्रोच कर सकते हैं कैसे आप स्टे कर सकते हैं और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर और कमेंट करके बता दो कि आपको वीडियो कैसा लगा रात के दस बज़ कर तीन मिनट हो गई है सोने का हमारा वक्त हो गया है